नमस्कार, मैं हूं प्रिंस गुप्ता, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसी कंपनी में कार्य करने के लिए हमें कौन सा कंप्यूटर कोर्स करना चाहिए। फ्रेंड्स, आप टेंथ पास कर लिए हैं या फिर ट्वेल्थ पास कर लिए हैं या फिर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, तो ऐसे में हमें कौन सा कंप्यूटर कोर्स करना चाहिए किसी कंपनी में कार्य करने के लिए हमें आसान हो जाए। आप टेंथ पास कर लिए हैं या फिर ट्वेल्थ पास कर लिए हैं या फिर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, आप कौन सा कंप्यूटर कोर्स करें जिससे आसानी से किसी भी कंपनी में कार्य कर सकें। तो चलिए हम जानते हैं कौन सा कंप्यूटर कोर्स बेस्ट रहेगा। अगर देखा जाए तो हमारे लिए सभी कंप्यूटर कोर्स बेस्ट ही होते हैं। ऐसे बहुत से कंप्यूटर कोर्स होते हैं जो अलग-अलग फील्ड में हमें काम आता है। इसमें पहला है बेसिक कंप्यूटर कोर्स। अगर आपने अभी तक कोई कंप्यूटर कोर्स नहीं किया है तो आपको सबसे पहले बेसिक कंप्यूटर कोर्स आना चाहिए, जिसमें आपको कंप्यूटर से संबंधित बेसिक जानकारी दी जाती है। यहाँ आपको हम बताते हैं, आप टेंथ के स्टूडेंट हो या फिर ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो या फिर ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हो, वो सभी लोग कर सकते हैं। उसके बाद आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के बारे में पढ़ाया जाता है, एमएस वर्ड के बारे में जानकारी दी जाती है, कैसे आप एमएस वर्ड में कार्य कर सकते हैं। एमएस वर्ड में आपको लेटर तैयार करने की जानकारी दी जाती है, एप्लीकेशन तैयार करने की जानकारी दी जाती है, क्वेश्चंस पेपर बनाने की जानकारी देती है। ये सभी जानकारी आपको दी जाती है एमएस वर्ड के अंतर्गत। उसके बाद आता है एमएस एक्सेल, जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक भाग है। इसके अंतर्गत आपको रिपोर्ट कैसे तैयार की जाती है, कैसे एक्सेल में किसी रिपोर्ट का डेटा एंट्री किया जाता है। उसके बाद पावर पॉइंट के बारे में जानकारी दी जाती है, किसी भी कंपनी का प्रेजेंटेशन कैसे आप तैयार करेंगे। उसके बाद एमएस एक्सेस की जानकारी दी जाती है। एमएस ऑफिस के कई सारे वर्जन आ चुके हैं, जैसे एमएस ऑफिस में 2007 आ चुका है, 2010, 2030, 2060। इसमें किसी भी अपडेट वर्जन पर आप यह कोर्स सीख सकते हैं। किसी कंपनी में एमएस ऑफिस का यूज ज्यादा होता है, इसलिए कोर्स करते समय इस पर फोकस ज्यादा आप करें, क्योंकि कंपनी में ज्यादा वर्क इसी सॉफ्टवेयर पे होता है। किसी कंपनी में वर्क करने के लिए टाइपिंग का बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि कंपनी में डेटा वर्क ज्यादा होता है, इसलिए आपको हिंदी इंग्लिश की टाइपिंग आपको आना चाहिए। दोनों भाषाओं में टाइपिंग की स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए, तो भी किसी कंपनी में वर्क करने के लिए बहुत जरूरी होती है। उसके बाद इंटरनेट की नॉलेज का भी होना जरूरी है। आपको इंटरनेट का बेसिक नॉलेज है तो भी चलेगा। इंटरनेट में आपको मेल करना आना चाहिए, सर्चिंग और इंटरनेट से और भी जुड़ी जानकारियां होनी चाहिए। यह अगर आपने सीख लिया है तो किसी भी कंपनी में आप डेटा एंट्री का कार्य कर सकते हैं, कंप्यूटर ऑपरेटर का कार्य कर सकते हैं, टाइपिंग का वर्क कर सकते हैं। इसके बाद बात करते हैं इसकी सैलरी के बारे में। अगर आप टेंथ या ट्वेल्थ पास करके कंप्यूटर पे वर्क कर रहे हैं स्टार्टिंग सैलरी आपको दस हजार रुपए तक मिलती है। उनको सैलरी बीस हजार से पच्चीस हजार तक मिलता है। उनको थोड़ा एक्सपीरियंस होता है या फिर सिक्स मंथ या ट्वेल्थ मंथ पहले से एक्सपीरियंस होता है। अब बात करते हैं कि आप कंप्यूटर कोर्स सीखेंगे कैसे। कंप्यूटर कोर्स आप किसी भी अच्छे रजिस्टर्ड कंप्यूटर सेंटर से सीख सकते हैं, उसका सर्टिफिकेट वैलिड हो। जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया है कि आपको बेसिक कंप्यूटर कोर्स आना चाहिए। इसके अलावा आप ट्रिपल सी का कोर्स भी कर सकते हैं। हालांकि ट्रिपल सी कोर्स केवल गवर्नमेंट जॉब में ही मांगा जाता है। इसके बाद आप adca course भी कर सकते हैं, जो एक साल का डिप्लोमा कोर्स होता है, या फिर आप dca का कोर्स भी कर सकते हैं। इसमें आपको टाइपिंग भी सिखाया जाता है। अगर आपको इन कोर्स के बारे में और जानकारी चाहिए तो आप हमारे इन पर बनी वीडियो को देख सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दिया गया है। तो फ्रेंड्स, ये जानकारी आपको कैसी लगी ये कमेंट करके हमें जरूर बताएं।